आपके पास nokia c32 है, 22 है, तो यहाँ पे आप ऐड की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, privacy setting कैसे कर सकते हैं, या फिर सिस्टम की इंटेलिजेंस को आप कैसे रीसेट कर सकते हैं। जिस जिस तरह से जैसे कि आपने कुछ सर्च मारा और पूरा दिन आपको या हमेशा आपको उसी से रिलेटेड कंटेंट या फिर ऐड वगैरह देखने को मिलती है ना आपकी स्क्रीन पे, चाहे गूगल खोलो, प्ले स्टोर खोलो, कहीं पे भी, मतलब गूगल की कोई भी एप्लीकेशन खोल लो, वही चीज़ें नज़र आती हैं। तो ये सारा जो डेटा है वो चुराया जाता है आपके फ़ोन से। तो इसकी सेटिंग करने के लिए सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे दो तीन सेटिंग आपको करनी है, तो इस पर क्लिक करेंगे। ये जो ऐप कंटेंट है, अगर आपको ऐड के जो पिक्चर है, जो ऐड आती है स्क्रीन पे, मतलब नोटिफिकेशन आया, यहाँ पे बड़ा सा पोस्टर खुल गया, पिक्चर खुल गया, तो ये बंद करना है तो ऐप कंटेंट आप बंद कर सकते हैं। बाकी आपको एंड्रॉयड सिस्टम इंटेलिजेंस पे जाना है और इस टाइप से आप ऑप्शन आएगा, क्लियर डेटा का ऑप्शन है, ऑल टाइम क्लियर डेटा मैंने क्लिक कर दिया है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा यूसेज एंड डायग्नोस्टिक, इसको मैंने बंद कर दिया है। ये सारी जो है ना आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन चुराते हैं, जिससे रिलेटेड आपको मतलब बहुत दिक्कतें आने लग जाती हैं। और यहाँ पे इसको कंफर्म कर लेंगे और यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे। तो ये चीज़ें हो चुकी है। नई एडवर्टाइजिंग आईडी पे आपको क्लिक नहीं करना है, बाकी इतनी सेटिंग करके आपको बैक कर लेना है, तो आपको ये प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी जो मैंने आपको बताया। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।